बिल्डिंग की निशानदेही हुई, हमने उसका किराए पे लेने के लिए भी हमने टेंडर निकाला, वहाँ से भी लोगों ने अप्लाई कर दिया। ये सब काम जब हो गया तो सरकार की तरफ से अचानक फ़ोन आता है कि इसको रोक दीजिए आप।
अच्छा।
उन्होंने, हमने कहा भी क्यों रोक दीजिए? तो सरकार ने कहा कि इससे हमारा नुकसान हो जाएगा, सियासी नुकसान हो जाएगा, गैर मुस्लिम ये कहेंगे कि आप मुस्लिम इलाकों में तालीम क्यों दे रहे हैं, इसलिए वो वोट हमसे चला जाएगा। ये
अभी रिसेंटली एक स्टेटमेंट आया है असदुद्दीन ओवैसी साहब का इंटीग्रेशन डे के ताल्लुक से, सत्रह सितंबर जो कि ऑपरेशन पोलो है जिसमें जो है लाखों मुसलमानों का कत्लेआम हुआ, तमाम तरीके का जुल्म हुआ। तो एक ऐसा दिन जिसको दूसरे जो दानिश्वर तबका के लोग हैं वो ये कहते हैं कि ये काला दिन है और एक खूनी दिन है, इसका मातम मनाना चाहिए और उसको इंटीग्रेशन डे के तौर पर मनाया जाए। तो एक ये बात कि आपके कोर इश्यूज़ के ऊपर गुफ्तगू की जाए, तो ये दोनों चीज़ ज़रा मिसमैच नहीं होती है।
बिल्किस बानो के बलात्कारी, उनकी फैमिली के हत्यारे जब छोड़े गए तो पूरे हिंदुस्तान की तमाम पार्टियों ने, अपोजिशन पार्टियों ने, पूरी दुनिया ने उस पर आवाज़ उठाई, लेकिन अरविंद केजरीवाल ने एक लफ्ज़ नहीं बोला।
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। MILLI DIGEST की ख़ास पेशकश गुफ्तगू में आपका इस्तकबाल है। हमारे साथ एक बहुत ही मखसूस और और पुरकशिश शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन दिल्ली के स्टेट प्रेसिडेंट हैं मिस्टर कलीमुल हफीज़ साहब। आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है। बहुत सारे इश्यूज़ हैं जिसके ऊपर बात करना चाहेंगे। सबसे पहले आपसे ये जानना चाहेंगे कि आपकी चूँकि एकेडमिक लाइन से आप जुड़े रहे, फिर सहाफ़त में भी आपने जो है एक अच्छा असर रसूख रखा है, तो एम आई एम से आप क्यों जुड़े हैं? आपका विज़न क्या है इसके ताल्लुक से?
देखिए, मैंने ज़िंदगी के तमाम शोबे, चाहे वो सरकारी नौकरी हो, प्राइवेट नौकरी हो, Business हो या सोशल वर्क हो, सोशल में भी तालीम हो, उस पर पिछले बीस बरस से मैंने काम किया और काम करते करते मैं इस नतीजे पे पहुंचा कि जमहूरी निज़ाम में अगर आप असरअंदाज होना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि कम्युनिटी के जो मसाइल हैं उनका बाकायदा हल हो, तो वो सियासत में है। इसकी मिसाल मैं यूँ दूंगा कि जब मैंने दिल्ली Government यानी केजरीवाल सरकार को एक प्रपोज़ल दिया कि दिल्ली में चालीस लाख मुसलमान रहता है, बीस लाख मुसलमान तो प्रॉपर Education ले पाता है, सरकारी स्कूलों में ले पाता है और आपकी सरकारी स्कीम्स का फ़ायदा उठाता है, लेकिन बीस लाख मुसलमान ऐसी कॉलोनीज़ में रहता है जो अनऑथराइज हैं, वहाँ पे स्कूल मौजूद नहीं है, पहले से कोई सरकारी स्कूल मौजूद नहीं है, तो इसलिए जो दिल्ली सरकार की जो सरकारी स्कूलों को अच्छा करने की स्कीम है उसका उसे कोई फ़ायदा नहीं मिलता।
तो इस तरफ सरकार की तवज्जो नहीं है, चूँकि सरकार कहती है कि वहाँ पहले से स्कूल मौजूद नहीं है, वहाँ जगह नहीं है, तो हम आखिर वहाँ बनाएं कैसे स्कूल। तब मैंने उनको ये प्रपोज़ल दिया कि हैदराबाद में भी 40 लाख मुसलमान हैं और वहाँ पे भी इस तरह के मसाइल थे, तालीमी मसाइल। तो वहाँ की सरकार ने एक टिमरस के नाम से एक स्कीम चलाई और वहाँ 250 स्कूल उन्होंने किराए की बिल्डिंग में लेके उन इलाकों में शुरू किए और उसका एक बजट बनाया और बाकायदा वो एक सक्सेसफुल मॉडल उन्होंने प्रोड्यूस किया। वहाँ उन्होंने रेजिडेंशियल बनाया। मैंने सरकार को प्रपोजल दिया कि आप रेजिडेंशियल नहीं बनाइए तो कम अज़ कम डे स्कॉलर बना दीजिए, लेकिन ये ऐसे स्कूलों की यहाँ सख्त ज़रूरत है क्योंकि दिल्ली में प्राइमरी, प्री प्राइमरी Education बहुत महंगी है, मुश्किल है और सरकार के स्कूल नहीं है वहाँ। तब अरविंद केजरीवाल ने उसको हाँ कर दी। उसके बाद मनीष सिसोदिया के सामने प्रपोजल गया, उन्होंने भी हाँ कर दी और दोनों ने फिर दिल्ली वक्फ बोर्ड को ये जिम्मेदारी दी कि आप ये स्कूल दिल्ली में बनाइए। वो दिल्ली वक्फ बोर्ड ने एक Education कमेटी बनाई, उस Education कमेटी का मुझे सेक्रेटरी बनाया गया और हमने उस पर काम शुरू कर दिया। पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर हमें 16 स्कूल बनाने थे, उसका हमने इश्तिहार निकाला। 16 स्कूल के लिए हमने प्रिंसिपल का इश्तिहार निकाला, डिप्टी डायरेक्टर को अपॉइंट कर लिया। तकरीबन 6000 टीचर्स का इंटरव्यू लेके हमने 600 टीचर शॉर्टलिस्ट कर लिए।
अच्छा।
बिल्डिंग की निशानदेही हुई, हमने उसका किराए पे लेने के लिए भी हमने टेंडर निकाला, वहाँ से भी लोगों ने अप्लाई कर दिया। ये सब काम जब हो गया तो सरकार की तरफ से अचानक फ़ोन आता है कि इसको रोक दीजिए आप।
अच्छा।
उन्होंने, हमने कहा भी क्यों रोक दीजिए? तो सरकार ने कहा कि इससे हमारा नुकसान हो जाएगा, सियासी नुकसान हो जाएगा, गैर मुस्लिम ये कहेंगे कि आप मुस्लिम इलाकों में तालीम क्यों दे रहे हैं, इसलिए वो वोट हमसे चला जाएगा। ये कह के वो प्रोजेक्ट को रोक दिया गया। मैंने एहतजाज किया, मैंने कहा कि भाई ये, ये क्या बात है। फिर उन्होंने एहतजाज के बाद ये कहा कि ठीक है, हम ये 2020 का इलेक्शन है, उसको इलेक्शन होने दीजिए, हम अगर जीतेंगे तो हम नेक्स्ट टाइम इसको करेंगे। मैंने उनको कहा कि अगर आप इसको इस इलेक्शन में अगर हार गए तब तो आप करने लायक रहेंगे नहीं, और जीत गए तो आप बिना इस प्रोजेक्ट को किए हुए जीत जाएंगे, तो आप इस प्रोजेक्ट को क्यों करेंगे, तो इसलिए आप करने वाले नहीं हैं। बहरहाल मैंने काफ़ी उनके साथ आ, अपनी बात रखी, लेकिन वो नहीं माने। वहाँ से मुझे ये समझ में आया कि जो राहत इंदौरी का शेर है कि ना हम सफ़र न किसी हम नशी से निकलेगा, हमारे पाँव का कांटा हम ही से निकलेगा। तो वहाँ से मुझे ये आइडिया आया कि मुझे किसी सियासी जमात को ज्वाइन करना चाहिए, कि ऐसी जमात जो मुसलमानों के कोर इशू पे खुल के बोल सकती हो। क्योंकि मैं देखता आया हूँ पिछले सत्तर पचहत्तर साल से जो सेकुलर पार्टीज़ है, चाहे कांग्रेस हो, चाहे आम आदमी पार्टी हो या दूसरी और मुख्तलिफ स्टेट की पार्टीज़ हों, वो सब मुसलमानों के कोर इशूज़ पे जब बात आती है तो उनके लब सिल जाते हैं। और यहाँ मजलिस के दबाव में टीआरएस ने ये काम तेलंगाना में किया था, तो मुझे नज़ीर मौजूद थी। इसलिए मैंने खालिस अपनी गरज़ कि मैं तालीम के मैदान पर मैं अपनी कम्युनिटी को कुछ दे पाऊँ, उस गरज से मैंने ये पार्टी ज्वाइन की। उसके लिए मैं कोशा भी हूँ, आप मेरी तहरीरें भी पढ़ते होंगे, मेरे इंटरव्यूज़ भी देखते होंगे। मैं सब तरफ से एक ही मेरा मकसद है कि किस तरह से कम्युनिटी में डेवलपमेंटल प्रोग्राम चलाए जाएं, किस तरह से कम्युनिटी को वो सियासी कुव्वत दिलाई जाए जिसके थ्रू वो आइंदा अपनी नस्लों के लिए सरकारों से बार्गेन कर सकें, सरकारों से अपने डेवलपमेंट की स्कीम अप्रूव करा सकें, सरकारों को मजबूर कर कर दें कि वो उनको इग्नोर ना करें। इस मकसद के लिए मैंने ये एम I am join की।
आपने एक बात जो कही कि मुसलमानों के जो कोर इश्यूज़ हैं उसके ऊपर बबांगे दुहल गुफ्तगू करना और चाहे वो जिस किसी भी स्टेज पे हो ज़ोरदार तरीके से अपनी बात रखना, ये एक बड़ा मतलब इन्फ्लुएंशियल एलिमेंट रहा आपको जो है मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन से जोड़ने में। अभी रिसेंटली एक स्टेटमेंट आया है असदुद्दीन ओवैसी साहब का इंटीग्रेशन डे के ताल्लुक से, सत्रह सितंबर जो कि ऑपरेशन पोलो है जिसमें जो है लाखों मुसलमानों का कत्ल-आम हुआ, तमाम तरीके का जुल्म हुआ। तो एक ऐसा दिन जिसको दूसरे जो दानिश्वर तबका के लोग हैं वो ये कहते हैं कि ये काला दिन है और एक खूनी दिन है, इसका मातम मनाना चाहिए और उसको इंटीग्रेशन डे के तौर पे मनाया जाए। तो एक ये बात कि आपके कोर इश्यूज़ के ऊपर गुफ्तगू की जाए, तो ये दोनों चीज़ ज़रा मिसमैच नहीं होती है?
नहीं, देखिए, आप ये समझिए कि ऑपरेशन पोलो किसके ख़िलाफ़ चला। ऑपरेशन पोलो चला निज़ाम हैदराबाद के ख़िलाफ़। निज़ाम हैदराबाद एक फ्यूडल सिस्टम था जो अंग्रेज़ों का अलायकार था, तो इसलिए
नहीं, वैसे निज़ाम के फैमिली के कोई नहीं मारे गए उसमें। उसमें तो गरीब मुसलमान जो बॉर्डर के इलाके में थे, गुलबर्गा, बीदर, रायचूर और मराठवाड़ा के इलाके में।
सवाल देखिए, जो लोग आम अवाम मारी गई वो तो यकीनन एक अफसोसनाक है और हमें सबको अफसोस है उस बात पे। लेकिन सवाल ये है कि वो रीज़न क्या था? रीज़न था हैदराबाद या निज़ामाबाद को पूरे हिंदुस्तान के साथ इंटीग्रेट करने का। इसलिए वो इंटीग्रेशन डे हमने रिकमेंड किया और वहाँ की हुकूमत ने मान लिया और वो इंटीग्रेशन डे मनाया जाएगा। अब आप अगर फ्यूडल सिस्टम या कोई भी ऐसा सिस्टम जो जमहूरियत की ज़िद है उसको तो हम सपोर्ट नहीं कर सकते। हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को सपोर्ट करते हैं। इंडिया के साथ मिलना उस इलाके का डेवलपमेंट और उस इलाके का हिंदुस्तान की ताकत से मिल जाना एक बड़ी बात थी, उसको सेलिब्रेट किया जाना चाहिए। और वो एक फ्यूडल सिस्टम था, वो ख़त्म होना चाहिए था, वो ख़त्म हुआ।
अब उसके ख़त्म होने में क्या नुकसानात हुए वो एक अलग बहस है, लेकिन बुनियादी तौर पे वो एक ऐसा सिस्टम जो जमहूरियत के ख़िलाफ़ था वो ख़त्म हुआ और हिंदुस्तान की जमहूरियत में वो ज़म हुआ और हिंदुस्तान की जमहूरियत को उसने क़ुव्वत बख्शी, इसलिए वो एक इंटीग्रेशन है। इसी के ताल्लुक़ से रिकमेंडेशन हुई, इसी के ताल्लुक़ से अब इंशाअल्लाह वो सेलिब्रेशन होगा।
एक आखिरी, एक और सवाल ये है आम आदमी पार्टी के ताल्लुक से कि एक तरफ ये दम भरते हैं कि हम जो है डेवलपमेंट पे उस, उन इश्यूज़ पे गुफ्तगू करेंगे, या फिर यह है कि सेकुलर होने का दावा करते हैं, लेकिन जिस तरीके से तबलीगी जमात के इशू पे उनका स्टैंड रहा, जिस तरीके से दिल्ली राइट के ऊपर उनका स्टैंड रहा, तो क्या लगता है आपको ये जो दावे हैं वो खोखले हैं?
नहीं, अरविंद केजरीवाल तो देखिए एक्सपोज हो चुके हैं। अरविंद केजरीवाल का मामला तबलीगी जमात और दिल्ली दंगा और हमारे नौजवान बच्चों पे यूएपीए लगाने की मंजूरी देना, ये सब तो जग ज़ाहिर है। अगर आप हालिया दिनों की भी बात करें, वो शख्स दम भरता है कि मैं, हमें देश को नंबर वन बनाना है और एक नेशनल Politics में एक अपने आप को प्लेयर के तौर पे वो शख्स देखता है। लेकिन अगर 2019 की बात करें तो उसे सिर्फ 27 लाख वोट मिले थे। 2019 में भी वो लोकसभा लड़े थे, 403 की चार सौ, पाँच सौ बयालीस की पाँच सौ बयालीस सीटें लड़े थे वो, तब 27 लाख वोट मिला था। यानी 27 लाख वोट लेने वाला नेशनल पार्टी बनने का दम भरता है 20 करोड़ को अवॉइड करके। और बिल्किस बानो के बलात्कारी, उनकी फैमिली के हत्यारे जब छोड़े गए तो पूरे हिंदुस्तान की तमाम पार्टियों ने, अपोजिशन पार्टियों ने, पूरी दुनिया ने उस पर आवाज़ उठाई, लेकिन अरविंद केजरीवाल ने एक लफ्ज़ नहीं बोला। उसी के साथ अंकिता एक हमारी दूसरी बेटी थी जिसके साथ रेप हुआ और उसको, जिसको जला के झारखंड में मार दिया गया, उसके ख़िलाफ़ खूब बड़ा ट्वीट आया।
झारखंड में।
अभी एक और मामला पेश आया, उसमें भी उनका ट्वीट आया। सवाल ये है कि अरविंद केजरीवाल क्या साबित करना चाहते हैं कि वो मुसलमानों का नाम लेंगे तो वो छोटे हो जाएंगे, जबकि अरविंद केजरीवाल वही हैं कि जब वो सियासत शुरू कर रहे थे तब उनका एक बड़ा बयान मशहूर हुआ था कि सांप्रदायिकता भ्रष्टाचार से भी ख़तरनाक मुद्दा है।
सही।
और वही शख्स फिर बाद में कहता है, और उस, उस टाइम का एक डायलॉग और मशहूर हुआ था कि मेरी नानी कहती थी कि हमें वो राम मंदिर नहीं चाहिए जो किसी की मस्जिद को गिरा के बनाया गया हो।
सही।
वही शख्स जब सत्ता मिल जाती है तो उसके बाद तीर्थ यात्रा, ख़ास तौर से भव्य राम मंदिर की जब तीर्थ यात्रा के लिए ट्रेन जाती है तो उसे वो छोड़ने हरी झंडी दिखाने जाता है।
सही।
जो असली सांप्रदायिक लोग हैं बीजेपी, वो उसको जाने भी नहीं देते, तो वो पतली गली से जाता है वहाँ पर, लेकिन जाता है।
सही।
वही अरविंद केजरीवाल जो सांप्रदायिकता को गुनाह कहता है, खुलेआम हनुमान चालीसा पढ़ता है,
सही।
दिवाली पूजन या और दूसरे जो पूजा है उनको सरकारी खर्चे पे लाइव प्रसारण दिखाता है, करोड़ों रुपए खर्च करता है। ऐसा कभी नहीं हुआ हिंदुस्तान में। तो इस शख्स का जो असली चेहरा था वो सबके सामने आ चुका है। ये शख्स उतना ही कम्युनल है जितनी बीजेपी है। ये शख्स आरएसएस का ही एक हिस्सा है, संघ परिवार का ही हिस्सा है। चूँकि दिल्ली में कांग्रेस की लीडरशिप ख़त्म हुई तो यहाँ पे एक सेकुलर पार्टीज़ का जो वोट था उसके लिए एक तरह से वैक्यूम जैसी कंडीशन हो गई, तो बाय डिफ़ॉल्ट वो अरविंद केजरीवाल को चला गया। हम अल्हम्दुलिल्लाह जब से आए हैं तब से हमें ये यकीन हो रहा है कि वो जो मजबूरी थी मुसलमानों की कि वो किसको दें वोट, कांग्रेस जीत नहीं रही, ऑप्शन अरविंद केजरीवाल था। दूसरा, अरविंद केजरीवाल को उनको ये लगता था कि ये बीजेपी को हरा देगा, इसलिए वो भी अरविंद केजरीवाल पे गए थे। लेकिन अब एमआईएम एक मुतबादिल के तौर पे मौजूद है। मुझे ये उम्मीद है कि अरविंद केजरीवाल साहब को भी अपनी हैसियत का अंदाज़ा हो जाएगा। वो जितना मुसलमानों को ग्रांटेड ले रहे हैं, जितना मुसलमानों के बारे में वो ये कहते हैं कि हम लफ्ज़ मुसलमान ज़बान पे नहीं लाएंगे, तो ये मुसलमान बहुत खुददार, बहुत गयूर कौम है। ये खैरात ज़कात में तो सब कुछ दे सकती है, लेकिन अपनी अपनी इंसल्ट, अपनी तौहीन बर्दाश्त नहीं कर सकती। आने वाले इलेक्शन में आप देखेंगे कि अरविंद केजरीवाल को दिल्ली का मुसलमान बेफिटिंग रिप्लाई देगा। आप और हम दोनों, आपका ये इंटरव्यू, आप मेरी बात को नोट कर लीजिए कि अरविंद केजरीवाल के गुब्बारे में जो हवा निकलेगी, अगर उसमें हवा डली थी मुसलमानों की वजह से तो निकलेगी भी अब मुसलमानों की वजह से, इंशाअल्लाह।
आपसे मेरी अपील है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि खबरें आप तक बर वक्त पहुंच सकें। मजीद अपडेट्स के लिए आप What's App group भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है।